आप देख रहे हैं Divya Himachal TV, मैं हूं दीक्षा शर्मा। शाम के छह बज चुके हैं और प्रदेश की तमाम खबरों के साथ हम आपके समक्ष आ चुके हैं। कई लेटेस्ट अपडेट्स आज इस बुलेटिन में हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। विशेष तौर से कर्मचारियों से जुड़ी बड़ी खबर देना चाहेंगे, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट की अवधि को भी काउंट किया जाए पेंशन देने के लिए, अन्य वित्तीय लाभ देने के लिए। हालांकि कई दफ़ा ये आदेश जारी हुए हैं, लेकिन अब इस मामले में क्या ब्रेकिंग सामने आई है ये जानकारी हम आप तक पहुंचाने वाले हैं और ऐसा क्या हो गया जो कि हाईकोर्ट की ओर से शिक्षा सचिव को इस पूरे मामले में तलब किया गया है। दूसरी बड़ी बात हम लॉ ऑफिसर को लेकर करना चाहेंगे, आखिरकार ये कौन से डिपार्टमेंट से जुड़ा मामला है जहां लॉ ऑफिसर को जेल की सज़ा सुनाई गई है कोर्ट की ओर से, और क्या इसके पीछे का पूरा माजरा था। तीसरी बात NEET का पेपर को लेकर भी करेंगे, क्योंकि पेपर लीक होने की आशंका यहां पर जताई जा रही है, जिसके चलते रिजल्ट पर रोक लगाई गई है सुप्रीम कोर्ट की ओर से। आने वाले दिनों में क्या कुछ हो सकता है ये जानकारी भी हम आपको देंगे और क्या प्रभाव फिलहाल उन अभ्यर्थियों पर पड़ने वाला है जिन्होंने बहुत ही मेहनत से इस पेपर की तैयारी की थी और पेपर भी दिया है, लेकिन अब देखा जा सकता है कि रिजल्ट घोषित पर रोक लगाई गई है और वो भी इसलिए क्योंकि पेपर लीक होने की आशंका इसमें है। कौन से राज्य में पेपर लीक होने के प्रमाण मिले हैं ये जानकारी हम आपको देंगे। लेकिन शुरुआत मौसम से करना चाहेंगे, क्योंकि अगले दस दिन तक मौसम साफ रहने वाला है, जिस वजह से और गर्मी अभी बढ़ने वाली है। चालीस डिग्री के पार तापमान जा चुका है। तीन क्षेत्रों की बात करें तो यहाँ पर बयालीस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर दर्ज किया गया है। यह हमीरपुर के नेरी से जुड़ी जानकारी दे रहे हैं। पिछले कल नेरी में जो ये तापमान दर्ज हुआ है, अभी तक का सबसे हाईएस्ट तापमान दर्ज किया गया है और आने वाले दिनों में अभी और ज़्यादा बढ़ोतरी तापमान में होने वाली है, ये भी मौसम विज्ञान केंद्र का मानना है। हालांकि अगले कल कुछ एक क्षेत्रों में हल्की बूंदाबांदी हो सकती है, लेकिन उसके भी बहुत कम चांसेस हैं। ये चंबा, लाहौल स्पीति की ऊंची चोटियों पर हल्की बारिश यहाँ पर बताई जा रही है, लेकिन काफ़ी कम आसार हैं। इसके अलावा अगले दस दिन तक मौसम अभी बिल्कुल साफ ही बना रहेगा। दूसरी बात एक घटना से जुड़ी करना चाहेंगे। मणिकर्ण घाटी के खीरगंगा ट्रैक रूट पर दरअसल एक महिला की मौत हो गई है। कांगड़ा से ये दंपति ट्रैकिंग करने के लिए आए थे, लेकिन बीच रास्ते में ही महिला को किनारे में जाना था। दरअसल महिला आइस पॉइंट के पास जब ये पहुंची तो इकतीस वर्षीय, हालांकि इनकी उम्र बताई जा रही है, सुंदरी देवी नाम है, ये शौच करने के लिए ट्रैक रूट से बाहर निकली थी। आ, कुछ दूरी पर एक पुराना पेड़ गिरा था, उसी पर महिला बैठ गई और महिला के वजन से पेड़ थोड़ा नीचे खिसक गया, जिस वजह से महिला भी गिरी और इन्हें गंभीर चोटें आई और मौके पर ही इनकी मौत हो गई। घटनास्थल पर पुलिस समय से ही पहुंच गई थी और अभी महिला के शव को पोस्टमार्टम के लिए ले जाया गया है, उसके बाद परिजनों को सौंप दिया जाएगा। देखा जा सकता है कांगड़ा से ये दंपति थे जो कि खास तौर पर ट्रैकिंग करने के लिए खीरगंगा ट्रैक रूट पर ज़रूर पहुंचे थे, लेकिन बीच रास्ते में ही आइस पॉइंट पर महिला को शौच करना था, थोड़ी सी दूरी पर गई तो इतना बड़ा हादसा उसके साथ पेश आ गया है। काफ़ी ज़्यादा दुखद इस घटना को हम कहना चाहेंगे।
मंडी जिला के जोगिंदर नगर में भी एक और बड़ा मामला सामने आया है। यहाँ पर जिंदा ही एक व्यक्ति जल गया, उसकी मौत हो गई है। दरअसल बताया ये जा रहा है कि छियासठ वर्ष की इनकी उम्र थी और नाम इनका बताया जा रहा है अनिरुद्ध चौधरी। ये अपनी पशुशाला के नज़दीक खड़े थे, उसी वक्त इनकी गौशाला में आग काफ़ी ज़्यादा फैल गई, लेकिन गनीमत ये रही कि गौशाला के भीतर कोई भी पशु नहीं था। लेकिन गौशाला के ऊपर घास ज़रूर रखा गया था, इसी घास को बचाने के चक्कर में ये आग में कूद पड़े और इनकी जान चली गई। आग की चपेट में ये बहुत बुरी तरह से आ गए थे। हालांकि अपने पिता को बचाने के लिए इनका बेटा भी आग में कूद पड़ा और ये झुलस गया है। काफ़ी ज़्यादा गंभीर इनकी भी हालत बताई जा रही है और अभी सिविल अस्पताल में इनका उपचार चल रहा है। सिविल अस्पताल जोगिंदर नगर में आग में झुलसे बेटे को ले जाया गया है। तो देखा जा सकता है फिलहाल परिवार में पूरा मातम इस वक्त बना हुआ है। किसी ने कल्पना भी नहीं की थी कि आग की लटपें जब उठेगी तो परिवार के दो लोगों को वो अपनी चपेट में ले लेगी। एक की तो मौके पर ही मौत हो गई, जो कि इस बेटे के पिता बताए जा रहे हैं। छियासठ वर्ष की उनकी उम्र थी और अनिरुद्ध चौधरी उनका नाम था, लेकिन इनके बेटे सुरेश चौधरी भी जब अपने पिता को बचाने के लिए गए तो वो भी आग में बहुत बुरी तरह से झुलस गए हैं। और कारण सिर्फ यही है कि गौशाला के ऊपर जो कुछ घास रखा हुआ था उसे बचाने के चक्कर में ही अनिरुद्ध चौधरी ने अपनी जान गंवा दी है। हालांकि गौशाला के भीतर गाय नहीं थी, अगर पशु भी होते उसके बावजूद जाते तो यहाँ पर बात समझी जा सकती थी, लेकिन एक छोटी सी बात के चक्कर में इन्होंने अपनी जान गंवाई है और इससे सबक लेने की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि आग को कम नहीं आंका जा सकता है। इन्हें भी यही लगा कि केवल धुआं उठ रहा है, ये इसकी चपेट में नहीं आएंगे, लेकिन उसी वक्त आग की लटपें इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि ये तुरंत ही उस आग की चपेट में आ गए और इनके बेटे को भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। फौरी राहत के तौर पर पच्चीस हज़ार रुपये इन्हें दे दिए गए हैं। भाजपा में दो नेताओं को निष्कासित कर दिया गया है छः साल के लिए। ये प्राथमिक सदस्यता से इन्हें छः साल के लिए निष्कासित किया गया है। इसमें एक डॉक्टर रामलाल मारकंडे हैं, क्योंकि लाहौल स्पीति से निर्दलीय चुनाव लड़ने जा रहे हैं और लाजमी सी बात है भाजपा को इसका बड़ा नुकसान होने वाला है, क्योंकि पूर्व जयराम सरकार में ये मंत्री पद पर रह चुके हैं। इनकी अपनी भी काफ़ी फेम है, बहुत सारे वोटर्स इनके साथ हैं, इनके कई समर्थक थे, जिससे भाजपा को नुकसान होना ही था। लेकिन ठीक उससे पहले देखिए इन्हें निष्कासित कर दिया गया है। पहले मनाने की कोशिश भी हालांकि इन्हें की गई, लेकिन ये जब नहीं माने तो उसके बाद बड़ा फैसला यहाँ पर लिया गया है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल की ओर से निष्कासन को लेकर ऑर्डर जारी हुए हैं। दूसरी बात राकेश चौधरी को लेकर करना चाहेंगे, ये धर्मशाला से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं और वही बात वहां भी होनी थी, भाजपा को इससे बड़ा नुकसान होने वाला था, इन्हें भी निष्कासित किया गया है। हालांकि ये देखना काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प रहने वाला है कि ऐसे निष्कासित करने के बाद भी क्या इन दोनों नेताओं के साथ इनके समर्थक वैसे ही डटे रहेंगे जैसे कि पहले थे, और जीत को लेकर क्योंकि डॉक्टर रामलाल मारकंडा और राकेश चौधरी दावा करते हुए नजर आ रहे हैं कि निर्दलीय ये चुनाव जीतने वाले हैं।
सीएम सुक्खू सुजानपुर दौरे के दौरान पल्ली के नुक्कड़ सभा को संबोधित करने के लिए पहुंचे थे, जहां इनकी ओर से बड़ी बातें राजेंद्र राणा को लेकर कही गई है। इनका ये कहना था कि जो भाजपा प्रत्याशी राजेंद्र राणा है, हमेशा सीएम से मिलने तो आते थे, लेकिन एक ही मुद्दे को लेकर क्रशर के टेंडर को लेकर यहाँ स्वीकृति मिल जाए, यही सिर्फ उन्हें फ़ायदा चाहिए होता था मुख्यमंत्री से। इसके अलावा आम जनता को लेकर उन्होंने कभी कोई बात नहीं की। क्रशर और टेंडर की स्वीकृति एक दफ़ा बस उन्हें दे दी जाए, इसी बात पर बार बार मिलने आया करते थे। आम लोगों से जुड़े ना तो उन्होंने कोई सवाल उठाए ना मुद्दे उठाए। इसके अलावा जब प्राकृतिक आपदा भी आई थी तो भी आम जनता से जुड़ी आ, कोई सवाल उनकी ओर से नहीं उठाए गए, ना तो उन्होंने आम जनता की मदद करने का प्रयास किया और ना ही मुख्यमंत्री के समक्ष उन्होंने अपनी कंस्टिट्यूएंसी कंस्टिट्यूएंसी से जुड़े कोई मुद्दे रखे हैं। सिर्फ उन्हें अपने क्रशर की पड़ी थी कि सुजानपुर में और सिरमौर में उनके क्रशर्स को लेकर यहाँ पर स्वीकृति दे दी जाए। ये बड़ा तंज कहना चाहेंगे जो मुख्यमंत्री की ओर से राजेंद्र राणा पर कसा गया है। दूसरी बात उन्होंने ये भी कही कि एक दफ़ा अब सुजानपुर की जनता से ये गलती हो गई है जो उन्होंने राजेंद्र राणा को विजयी बनाया था, लेकिन ये गलती अब अगली बार ना करे क्योंकि इसके लायक वो नहीं है। उन्होंने उन्होंने तो जनता की भावनाएं ही बेच दी, अपना ईमान ही बेच दिया और भाजपा में वो बुरी तरह से बिक गए हैं। जयराम ठाकुर जब इससे पहले मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने भी हमीरपुर के लिए कुछ नहीं किया, पूरी तरह से अनदेखी हमीरपुर की हुई है, ये भी मुख्यमंत्री सुक्खू ने आज कहा। दूसरी ओर थाटा के सराज में नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर की ओर से जनसभा संबोधित की गई। यहां उन्होंने मंत्री विक्रमादित्य सिंह से ये सवाल किया है कि जब उनकी माता चुनाव लड़ने में दिलचस्पी नहीं दिखा रही हैं तो उन्होंने क्यों दिखाई है। पहले खुद ही सांसद प्रतिभा सिंह ने ये कहा कि कांग्रेस इस हालात में नहीं है कि चुनाव लड़ा जा सके, सभी आम लोग परेशान हैं, विधायक परेशान हैं, सांसदों के काम नहीं हुए हैं, तो ऐसे में कौन ही सुक्खू सरकार के साथ चलना चाहेगा। लेकिन उसके बाद उनका ही बेटा चुनाव लड़ने के लिए सामने आ गया, आखिरकार किसकी सलाह पर, इसका उन्हें जवाब देना चाहिए। और विक्रमादित्य सिंह के पास जब कहने के लिए कुछ नहीं होता तो वो बार बार इस बात को याद करवाते हैं कि वो राजा साहब के बेटे हैं। इस तरह का संदेश उन्हें जनता में नहीं देना चाहिए। अगले कल देखिए तीन बड़ी जनसभाएं भाजपा की होने वाली हैं। जगत प्रकाश नड्डा की ओर से ये संबोधित की जाएंगी। एक दिवसीय दौरे के दौरान कहां-कहां ये जनसभाओं को संबोधित करने वाले हैं आपको बता देते हैं। कांगड़ा में फतेहपुर, चंबा और सोलन के अर्की में ये होने वाली है, यानी कि एक फतेहपुर में, एक चंबा में और तीसरी जनसभा अर्की में होने वाली है, सोलन के अर्की में। ठीक 11 बजे से ही यहाँ पर शुरुआत हो जाएगी। सबसे पहले फतेहपुर में जनसभा संबोधित की जाएगी, दूसरी जनसभा फिर चंबा में दोपहर एक बजे संबोधित की जाएगी और तीसरी जनसभा सोलन के कुनिहार में ठीक साढ़े तीन बजे आयोजित होने वाली है। हालांकि इस बीच कितनी ज़्यादा स्ट्रेंथ देखने के लिए मिलती है ये देखना काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प रहने वाला है। कर्मचारियों से जुड़ी एक जानकारी देना चाहेंगे क्योंकि बार बार अलग अलग मामलों में कोर्ट की ओर से ऑर्डर जारी किए जा रहे हैं कि कॉन्ट्रैक्ट की अवधि से ही सीनियरिटी और अन्य वित्तीय लाभ कर्मचारियों को दिए जाए। अब इसी मामले पर हाईकोर्ट ने शिक्षा सचिव को तलब किया है। 22 मई 2024 को श्यामलाल बनाम राकेश कंवर केस में शिक्षा सचिव को कोर्ट में उपस्थित होना होगा। कोर्ट ने पूछा है कि जब शीला देवी बनाम himachal सरकार केस में कॉन्ट्रैक्ट अवधि को भी पेंशन के लिए काउंट किए जाने का ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट से फाइनल हो चुके हैं, तो आखिरकार इन्हें लागू क्यों नहीं किया गया है। इस मामले में अब किसी भी तरह की कमेटी की कोई आवश्यकता नहीं है। शिक्षा विभाग ने इन आदेशों की अनुपालना जानबूझकर नहीं की है। ये भी यहाँ पर देखिए तर्क शिक्षा विभाग की ओर से दिया जा रहा है, लेकिन एक कमेटी बनाने की जो बात हो रही है उसकी आवश्यकता नहीं है। जब सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट की ओर से अलग-अलग केसेस में इस तरह का फैसला पहले ही सुना दिया गया है कि कर्मचारियों को उनका राइट मिलना चाहिए, कॉन्ट्रैक्ट की अवधि को भी सीनियरिटी और अन्य वित्तीय लाभ देने में काउंट किया जाए। दूसरी ओर एक और मामला बताना चाहेंगे, हालांकि करुणामूलक कर्मियों से जुड़ा है। हाईकोर्ट ने एचआरटीसी में करुणामूलक नीति 1990 के तहत लगे कर्मियों को बड़ी राहत देते हुए नियमितीकरण की तारीख से ही सारे वित्तीय लाभ देने के आदेश जारी किए हैं। हाईकोर्ट की एकल पीठ ने यह वित्तीय लाभ 3 वर्षों तक सीमित करते हुए अदा करने की शर्त लगाई थी। इस शर्त को गैर जरूरी पाते हुए मुख्य न्यायाधीश एम एस रामचंद्र राव और न्यायाधीश ज्योत्सना रिवाल दुआ की खंडपीठ ने इन कर्मियों को नियमितीकरण की तारीख से ही सेवा लाभ देने के आदेश दिए हैं। गौरतलब है कि पॉलिसी 1990 के तहत एचआरटीसी में लगे कर्मचारियों को इस नीति के तहत नियमित नियुक्ति देने के बजाय 7 साल बाद नियमित किया गया था। इसके खिलाफ कुछ कर्मियों ने कोर्ट के समक्ष याचिका दाखिल की थी और पिछली तारीख से ही नियमितीकरण की मांग की थी। तो अब डेट ऑफ अपॉइंटमेंट से ही इन्हें सभी लाभ देने पर कह दिया गया है। ये विशेष तौर से एचआरटीसी में जो करुणामूलक कर्मी हैं 1990 की करुणामूलक पॉलिसी के तहत जो लगाए गए थे उनसे जुड़ी जानकारी निकलकर सामने आई है। देखिए, सुधीर शर्मा ने मानहानि का केस फाइल किया था मुख्यमंत्री सुक्खू के खिलाफ और इस पर नोटिस भी जारी हुआ था मुख्यमंत्री को कि उन्हें जवाब देना होगा, लेकिन जब कोई जवाब नहीं आया है तो 27 मई के लिए अब ये सुनवाई टल गई है। हालांकि 2 मई को हाईकोर्ट ने मुख्यमंत्री को नोटिस जारी कर दिया था। अब 27 मई को ये भी सुनवाई टल गई है, उसके बाद ही देखना होगा क्या कुछ होगा। हाल ही में मुख्यमंत्री ने एक स्टेटमेंट दी थी कि जो 6 नेता थे पहले कांग्रेस में, ये 15-15 करोड़ में बिक गए हैं और इसी से आहत होकर सुधीर शर्मा की ओर से मानहानि का केस इनके खिलाफ फाइल किया गया था। डिग्री कॉलेजेस की ओर से शेड्यूल जारी कर दिया गया है वैकेशन के लिए और एडमिशन के लिए। शेड्यूल के अनुसार पूरे साल में 181 दिन पढ़ाना होगा, जबकि 65 दिनों की छुट्टियां रहेंगी। एग्जाम के लिए 44 और इवैल्यूएशन के लिए 38 दिन तय किए गए हैं। अंडर ग्रेजुएट कक्षाओं का रिजल्ट 31 जुलाई से पहले घोषित होगा, जबकि री इवैल्यूएशन 7 सितंबर से पहले होगी। सप्लीमेंट्री एग्जाम सितंबर महीने में ही यहाँ पर लिया जाएगा। सप्लीमेंट्री एग्जाम भी सितंबर महीने में ही होने वाला है। हालांकि शेड्यूल में कुछ ज़्यादा बदलाव नहीं आए हैं, इसलिए इससे पिछले वर्ष में भी शेड्यूल कुछ इस तरह का ही सामने आया था। नीट पेपर में लीकेज होने की आशंका यहाँ पर जताई जा रही है कि पेपर लीक हुआ है और बिहार में इसके कुछ एक प्रमाण मिले हैं। हालांकि कितनी लीकेज हुई है इसकी पुष्टि अभी तक नहीं हो पाई है, लेकिन रिजल्ट घोषित करने पर रोक सुप्रीम कोर्ट की ओर से लगा दी गई है और साथ ही साथ उन्होंने एनटीए और केंद्र से भी इस बारे में जवाब तलब किया है। अगली सुनवाई जुलाई में अब इस मामले पर होगी, यानी कि जब वेकेशन के बाद कोर्ट दोबारा से खुलेगा तभी सुनवाई हो पाएगी, लेकिन इस बीच जवाब भी तलब किया गया है केंद्र से और एनटीए से। और तीसरी सबसे बड़ी बात यह है कि रिजल्ट घोषित करने पर रोक लग गई है। अब अभ्यर्थियों को इस पूरे मामले में बड़ा इंतजार करना होगा। आईजीएमसी के हालातों पर अगर नज़र डालें तो हिमकेयर के बाद अब डायग्नोस्टिक टेस्ट भी वहां पर नहीं हो रही हैं, जिस वजह से मरीजों के समक्ष परेशानियां आ रही हैं। कारण ये है कि जो डायग्नोस्टिक टेस्ट करने वाली मशीन्स हैं वो ख़राब पड़ी हैं। बैकमैन कुल्टर कंपनी की मशीन ये बताई जा रही है पिछले कुछ दिनों से ख़राब है। इससे पहले हिताची कंपनी की मशीन भी कई साल से यहाँ ख़राब पड़ी है। हालांकि डायग्नोस्टिक टेस्ट के लिए 18 करोड़ की अदायगी अभी यहाँ पर पेंडिंग बताई जा रही है। 18 करोड़ सरकार की ओर से नहीं दिए गए हैं कंपनी को, तो इसलिए भी लेट लतीफ़ी कंपनी की ओर से बरती जा रही है मशीन्स को ठीक करवाने के लिए, ये अभी माना जा रहा है। लेकिन इस बीच मरीजों को इधर उधर भटकना पड़ रहा है, डायग्नोस्टिक टेस्ट नहीं हो रहे हैं। हिमकेयर योजना अब कहीं जाकर शुरू हुई है, लेकिन इसके लिए भी मरीजों को कई धक्के खाने पड़ रहे थे। देखिए, नामांकन पत्रों को वापस लेने की अवधि समाप्त हो गई है। इसी बीच जानकारी ये आई है कि शिमला संसदीय सीट से दो उम्मीदवारों की ओर से अपने नामांकन वापस ले लिए गए हैं। हालांकि अभी भी पांच उम्मीदवार चुनावी मैदान में डटे हुए हैं। अब अगली बात करना चाहेंगे उस लॉ ऑफिसर से जुड़ी जिसे सज़ा सुनाई गई है जेल की। हाईकोर्ट की ओर से ये फैसला सामने आया है। हाईकोर्ट ने हिमाचल प्रदेश राज्य विद्युत बोर्ड के विधि अधिकारी को अदालत की अवमानना का दोषी ठहराया है। कोर्ट ने दोषी को अदालत के उठने तक जेल और दो हजार रुपए के जुर्माने की सजा सुनाई। न्यायाधीश तरलोक सिंह चौहान ने मैसेजर वर्धमान इस्पात उद्योग द्वारा बिजली बोर्ड के विधि अधिकारी के खिलाफ दायर अवमानना याचिका का निपटारा करते हुए यह आदेश पारित किए। कोर्ट ने कहा कि विधि अधिकारी होने के नाते कोर्ट में उनके ऐसे आचरण की उम्मीद की जाती है जो उनके विशेष अधिकार प्राप्त स्थिति के अनुरूप हो। एक ये भी यहाँ पर जानकारी सामने आई है। एक और अपडेट हम आपको देना चाहेंगे, क्योंकि ये NEET का पेपर से जुड़ी जानकारी क्योंकि अभी हमने आपके साथ साझा की है कि रिजल्ट घोषित करने पर रोक लगा दी गई है। तो अब इसमें नई अपडेट ये है कि सिर्फ अभी नोटिस ही जारी हुआ है एनटीए और केंद्र को, और अभी रोक रिजल्ट पर नहीं लगाई गई है, क्योंकि इससे काफ़ी ज़्यादा आहत वो अभ्यर्थी हो रहे थे जिन्होंने जी तोड़ मेहनत इस पेपर के लिए की थी। तो ये करेक्शन एक हम करना चाहेंगे कि फ़िलहाल अभी रिजल्ट घोषित पर रोक नहीं है, सिर्फ नोटिस ही हुआ है और जब तक नोटिस का जवाब नहीं आता है तब तक अगला कदम इसमें कोई और नहीं उठाया जाएगा। तो फिलहाल के लिए यही जानकारी, फिर मिलेंगे नई खबर के साथ। देखते रहिए Divya Himachal TV. धन्यवाद।